नमस्कार। बहुत लोगों के साथ एक समस्या होती है आजकल, आलती पालथी लगाकर बैठना बड़ा मुश्किल होता है। आलती पालथी यानी सुखासन में बैठना या फिर पद्मासन या फिर अर्ध पद्मासन। जैसे अब ये अर्ध पद्मासन है तो इसमें इस थाइज की वजह से जो है वो अर्ध पद्मासन लगाकर नहीं बैठ पाते हैं और उसी प्रकार जो पद्मासन है वो भी लगाकर बैठना मुश्किल हो जाता है। अब इसके लिए कौन-कौन सी मसल्स उत्तरदायी हैं, देखिए पिंडलियां जो हैं वो उत्तरदायी हैं, लेकिन इसमें जो सबसे ज़्यादा उत्तरदायी है वो है घुटने के ऊपर की ये मसल्स। और ये मसल्स अगर टाइट होंगी या थाइज हमारी मोटी होंगी तो हमसे सुखासन या अर्ध पद्मासन पद्मासन नहीं लगाया जाएगा। अब क्या करना होगा, इसके लिए हमें यहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी लानी पड़ेगी, यहाँ पर लचीलापन लाना पड़ेगा। और लचीलापन लाने के लिए दो तीन क्रियाएं हैं, उन क्रियाओं को अगर आप अपनाते हैं तो 15-20 दिन एक महीने में आप कम से कम सुखासन लगाना तो शुरू कर देंगे। कई लोगों की तो स्थिति ये होती है, ऐसे बैठते हैं, इस तरीके से बैठते हैं, पैर मतलब इकट्ठे होते ही नहीं। कई लोग ऐसे बैठते हैं, इस तरीके से बैठते हैं। हाँ देखिए, घुटने की प्रॉब्लम हो तब तो एक अलग बात है, क्योंकि वो तो एक मजबूरी हो गई कि घुटना मोड़ना नहीं है। लेकिन हम जानबूझ के अपने शरीर को आलसी बना चुके हैं और उसकी वजह से हमारा जो पैर है वो इकट्ठा नहीं होता, तो एक अलग समस्या है। तो हमें दोनों ही बातों को ध्यान में रखते हुए जो सामान्य है और जिनको बैठना है, आलती पालथी लगाकर बैठना है, तो उनके लिए मैं कुछ क्रियाएं बता रहा हूँ। ये आप नियम से करेंगे तो एक अच्छा लाभ जो है वो आपको मिल जाएगा। इसमें देखिए, पहली जो क्रिया है वो ये है कि हम ये जो पाँव है इसको दोनों पाँवों को अपने हाथ में ले लें। यहाँ पर ये ये घुटना और यहाँ पर ये एड़ी, दोनों हाथों में इसको पाँव को इस प्रकार लेंगे और दोनों तरफ पूरा मूवमेंट देंगे। देखिए इस मूवमेंट से क्या होगा, ये मसल्स हमारी खींच रही है और ये अंदर वाली जो सिवनी नाड़ी के आसपास ये वाली मसल्स इससे खींच रही है, तो हमारे पीछे का हिस्सा जो कुल्हे के आसपास की जो मसल्स हैं उनको बहुत ताकत मिलेगी। और मेन बात है कि यहाँ लचीलापन आएगा, ब्लड का सर्कुलेशन पहुंचेगा। तो इसको आप रोज़, शुरुआत तो आप एक कोई भी चीज़ हो शुरुआत कम से ही करना चाहिए। तो जैसे आपने पहले दिन इसको पाँच बार कर लिया, पाँच बार इस पाँव से कर लिया। अब इसको हिलाते ही आपको महसूस होगा कि इस जोड़ के अंदर जैसे ब्लड का सर्कुलेशन चल पड़ा है। ये उनके लिए भी बढ़िया है जिनकी इन मसल्स में दर्द रहता है, जिनको साइटिका का पेन रहता है, उनके लिए भी ये अच्छा है, क्योंकि इससे साइटिका की जो वेन है वो खिंचती है, ब्लड का सर्कुलेशन चलता है। तो ये स्टफनेस की वजह से ही ज़्यादातर दर्द हमें होते हैं। हाँ, ये ध्यान रखना कि ठंडे शरीर में पहली बार में बहुत ज़्यादा ऐसे खींच मत देना। ऐसे खींचने से क्या होगा, ये खिंचाव ज़्यादा आ जाएगा और इसकी वजह से हल्का फुल्का पेन भी महसूस हो सकता है। तो ये थोड़ा ध्यान रखें। और जिनको घुटना दर्द है वो तो देखिए इसको मोड़ सकते हैं ईजीली, कोई हल्का घुटना दर्द है तो कर सकते हैं, लेकिन हैवी हो ये आप खुद जानते हैं आपका शरीर कैसा है, तो उस तरीके से ही आप उस चीज़ को फॉलो करें। और उसके बाद में दूसरे पाँव से, जैसे एक पाँव से कर लिया, फिर आपने दूसरे पाँव को ऐसे ही पकड़ लिया और दोनों हाथों में देखिए, दोनों हाथों में पाँव को जैसे बच्चा ले रखा है उसी प्रकार दोनों तरफ जितना ज़्यादा जा सके, जैसे पीछे आप यहाँ तक गए और आगे इस तरीके से ऐसे। अब इससे क्या होगा, इससे आपकी ये सारी मसल्स खुल जाएंगी और धीरे धीरे आपका जैसे ये गोमुखासन का भी जो हिस्सा है ये लगना शुरू हो जाएगा। आमतौर पर बैठे तो गोमुखासन में बैठ के देखें, बहुत अच्छा आसन है ये। ये हमारे पेट की अपान वायु को बाहर करता है। इस प्रकार ऐसे ये मूवमेंट आपको जो है ये बहुत अच्छा फील करवाएगा। करते ही आपको महसूस होगा कि हाँ मेरे पाँव खुले हैं, मुझे खड़े होने में बैठने में बहुत अच्छा फील हो रहा है, ऐसा आपको महसूस होगा। ये हमारा एक हुआ। दूसरी क्रिया जो है उसमें आपको एक पाँव, जैसे बायां पाँव सीधा रखना पड़ेगा पूरा, घुटना जो है वो सीधा, और यहाँ पर ये जो पैर के नीचे की नसें हैं ये ज़मीन के ऊपर पूरा पैर टिका हुआ रहेगा। और जो दायां पैर है उस एड़ी को पेट के पास ले लें और घुटने को इस प्रकार पकड़ें और नाक को घुटने के टच करें, श्वास छोड़ते हुए, और ये श्वास भरते हुए घुटने को डाउन, श्वास छोड़ते हुए, श्वास भरते हुए, श्वासों के साथ, इसको श्वासों के साथ करेंगे, जो इसका लाभ है वो अच्छा मिलेगा। इस प्रकार क्या होगा कि ये जो नीचे की नसें हैं ये अलग अलग मसल्स हैं, ये हमारी इससे खींचेगी और यहाँ से ऊपर की जो ये मसल्स हैं ये इससे खींचेगी। तो हमारा लगभग हमने थाइज के आसपास की इस जोड़ को जो है खोल दिया है। इससे आपको एक अच्छी ताकत जो है वो मिलेगी। ऐसे ही पांच बार इसको कर लीजिए पहले दिन, फिर उसके बाद में आप धीरे धीरे इसको बढ़ा लीजिए, श्वास छोड़ते हुए, श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए, श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए, श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए, श्वास भरते हुए। ये क्रिया आप समझ गए होंगे। और तीसरी जो क्रिया है उसमें देखिए बैठ जाइए और हाथों को पीछे लगा लीजिए। दोनों पैर की एड़ी जो है वो इतनी खुल जाए कि हमारा कंधा जितना चौड़ा है, और दोनों एड़ियों को इस प्रकार थोड़ा सा शरीर के नज़दीक ले आइए और दाहिने पैर का घुटना बाएं पैर की एड़ी के ऊपर हो और चेहरा जो है इसके विपरीत हो। श्वास भरते हुए आप श्वास छोड़ते हुए दाहिनी साइड घुटना और बाईं साइड गर्दन। श्वास भरते हुए सामान्य स्थिति और श्वास छोड़ते हुए पुनः श्वास भरते हुए आप, श्वास छोड़ते हुए शरीर को मोड़ना है। श्वास भरते हुए आप, श्वास छोड़ते हुए डाउन, अप, रिलैक्स। ये क्रिया आप तीन तीनों क्रियाएं जो हैं ये करेंगे तो ये पूरा हिस्सा खुलेगा। आराम से आप सुखासन, अर्ध पद्मासन, पद्मासन में धीरे धीरे बैठना शुरू हो जाएंगे। और फिर उसके बाद में पिंडलियों को थोड़ा ज़मीन के ऊपर वाइब्रेट ज़रूर कर लिया करें। इससे हमारा पैर जो है, जो नसें जो हैं वो सारी खुल जाती हैं और उससे ब्लड का सर्कुलेशन पैरों में आ जाता है। तो ये पर्टिकुलर हमने कहाँ के लिए, इस जगह के लिए, ये जो हमारी स्टिफनेस है इसको ख़त्म करने के लिए ये क्रिया आपको बताई है। ये आप जीवन में अपनाएंगे तो आराम से पद्मासन, अर्ध पद्मासन, सुखासन में आप बैठ पाएंगे। साथ में एक क्रिया आपको और भी कर लेनी चाहिए, जो ये पैर के तलवे हैं, देखिए ये तलवे जो हैं ये हमारे शरीर का रिफ्लेक्शन है, यानी हर अंग का जो पॉइंट है वो हमारे पैर के तलवे में होता है। तो सुबह और शाम जब भी समय मिले, अच्छा ये क्रिया भी आप पूछेंगे ये कब करें, वही बात सुबह खाली पेट और शाम को भोजन करने से पहले, यानी शाम को भी खाली पेट। खाली पेट आप कहीं कहेंगे दोपहर में खाना खाते हैं, खाली पेट कैसे हुआ? सही बात है, आप खाली पेट का मतलब खाली आमाशय, हमारा आमाशय खाली होना चाहिए। तो खाना खाने के लगभग तीन घंटे बाद भोजन जो है वो आगे चला जाता है, आमाशय लगभग खाली हो जाता है, फिर भी हम रिस्क नहीं ले, चार घंटे के बाद आप कर सकते हैं। जैसे आपने एक, एक बजे खाना खाया तो आप पाँच बजे योग क्रियाएं कर सकते हैं। अब इसके साथ पैर के जो तलवे हैं, इनकी अंगुलियां और इनके तलवों में ये अंगूठे जो हैं, अंगूठे से इस प्रकार movement up and down, up and down, आप लगभग पाँच से सात मिनट, दस मिनट तक भी दोनों पैरों में, यानी पाँच मिनट एक पैर में, पाँच मिनट एक पैर में, ऐसा करेंगे तो इससे एक तो पैरों की जलन और पैरों की जो तकलीफ़ें हैं, सुन्न हैं, उसमें भी लाभ मिलेगा, ठंडे गर्म रहते हैं पैर, उसमें भी लाभ मिलेगा, साथ में यहाँ की मसल्स को भी बहुत ताकत मिलेगी। लेकिन वही बात, नियमितता बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं आपने एक दिन किया फिर चार दिन उसको गाते घूमते हैं, साहब हमने तो बहुत योग किया, बहुत योग किया, ऐसा नहीं। आप कम से कम साल भर अपने शरीर को इस तरीके से करेंगे तो इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलेंगे। हाँ, ये बात पक्की है कि आपको पहले दिन से ही अच्छा लगना शुरू हो जाएगा। अच्छा लगना एक अलग बात है और रिजल्ट मिलना एक अलग बात है। तो अच्छा लगना शुरू होगा, धीरे धीरे आपका शरीर जो है फिर खुलना शुरू हो जाएगा और फिर आप देखेंगे कितना अच्छा आपको फील होगा, बिना दवाइयों के, बिना हॉस्पिटल के आपको एक ट्रीटमेंट जो है आप अपना खुद का ट्रीटमेंट कर पाएंगे। इसी प्रकार दूसरे पाँव को भी ऐसे ही पैर के तलवों को ऐसे अंगूठे से बैठे बैठे प्रेशर कर लिया। इसमें कोई हमने कोई अलग डिफरेंट काम तो किया नहीं, सिंपल जैसे बैठे रहते हैं उसी प्रकार बैठे बैठे ये पैर की अंगुली, अंगूठे इस प्रकार करते रहें। तो ये आज एक छोटी सी समस्या थी जिसके बारे में बहुत सारे कमेंट्स भी आए हुए थे, तो मैंने सोचा चलो आपको बता देते हैं, तो आपको अच्छा लगा होगा। और त्रिनेत्र योग धाम से अब दीजिए इजाज़त मुझे Dr.Manoj Yogacharya को Trinetra TV के लिए। नमस्कार।